Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11 English का chapter the address written by Margot Menko. तो एक बहुत ही छोटी सी स्टोरी है ये और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसमें हमें मार्गो मेंको जो ऑथर हैं अपने लाइफ का रियल इंसिडेंट बता रही हैं दैट उनके साथ एक बारी क्या होता है। तो देखो ये किस समय की बात हो रही है, ये जर्मनी की बात है और उस जर्मनी की बात है जिस पे हिटलर रूल कर रहा था। तो आपको पता होगा हिटलर ने क्या करा था, वो जितने भी जूइश लोग होते थे उनको उठा के कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में डाल रहा था और टॉर्चर कर रहा था। तो जो नरेटर थी मार्गो मेंको वो भी एक जूइश फैमिली को ही बिलोंग करती थी एंड उनको भी ना क्या कहते हैं जो हिटलर था उनकी फैमिली को भी जो है कंसंट्रेशन कैंप में डालने वाला था। तो क्या हो रहा था जर्मनी के अंदर दैट हिटलर क्या करता था, अरेस्ट वारंट भेजता था और लोगों को कंसंट्रेशन कैंप में जो था वो डलवा देता था। तो जो नरेटर हैं वो बताती हैं कि एक बारी क्या होता है, मेरी मदर जो है, मदर का नाम क्या लिखा गया है बुक में, मिसेस एस, वो डिसाइड करती हैं कि अगर ऐसा हुआ कि हमें भी कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया तो जो हमारे घर का इतना वैल्यूएबल सामान है उसका क्या होगा। तो जो हमारी ये ऑथर थी, नरेटर है जो चैप्टर की, वो बताती हैं कि मेरी मदर हमारे घर का जितना भी वैल्यूएबल सामान है वो अपनी एक फ्रेंड जिनका नाम मिसेस डॉर्लिंग है उनको दे देती है। क्यों? जैसे उनके घर की जितनी भी महंगी महंगी चीज़ें थी वो मिसेस डॉर्लिंग को दे देती हैं और आपस में वो दोनों फ्रेंड्स थी तो वो डिसाइड करती हैं कि अगर कॉन्सेंट्रेशन कैंप में नरेटर की फैमिली का कोई भी इंसान बच जाता है तो वो आफ्टर the war जाके मिसेस डॉर्लिंग से अपना सामान वापस लेगा। यानी कि अपने दोस्त से उन्होंने फ्रेंडशिप में ऐसा कर लिया कि यार अभी तू मेरे घर का सारा इंपॉर्टेंट सामान रख ले अपने पास, अगर हम में से कोई वॉर में से बच गया, जो कॉन्सेंट्रेशन कैंप में अगर हम बच गए तो हम वापस आके तुमसे अपना सामान ले लेंगे, अभी कुछ समय के लिए तुम हमारा सामान रख लो। तो अब हमें यही पढ़ना है दैट आफ्टर द वॉर, यानी कि जब ये हिटलर मर गया, जूइश पीपल के ऊपर टॉर्चर होना बंद हो गया, उसके बाद जब हमारी नरेटर जो है अपना सामान वापस लेने मिसेस डॉर्लिंग के घर पे जाती है तो मिसेस डॉर्लिंग कैसा रिएक्ट करती है, ये हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। तो this is what happens. The war होता है, वर्ल्ड वॉर टू होता है उस समय पे, और कंसंट्रेशन कैंप के अंदर नरेटर जो है बस वो ही बचती हैं, उनकी फैमिली के बाकी लोग, उनके फादर मदर उनके सिबलिंग्स वो सब मर जाते हैं, सिर्फ वो ही बचती हैं। तो बताती हैं वो कि काफ़ी समय तक तो मैं अपना सामान वापस लेने नहीं जाती मिसेस डॉर्लिंग से, अब सिचुएशन नॉर्मल हो चुकी थी, कहीं वॉर नहीं हो रहा था, बट स्टिल मैं अपना सामान लेने वापस नहीं जाती हूँ बिकॉज मुझे उनकी यादों में नहीं जाना था। ऑब्वियसली उनके घर की पुरानी पुरानी चीज़ें उन्हें देख के उन्हें उनकी मदर की याद आती है और उन सब बातों की याद आती है। तो कहती है काफ़ी समय तक तो मैं सामान लेने नहीं गई, बट सडनली एक दिन मेरा मन करता है कि मैं अपनी चीज़ों को वापस लेकर आऊँ। तो वो डिसाइड करती है मिसेस डॉर्लिंग के घर पे जाने को। तो let us start the chapter. अब हमारी कॉन्वर्सेशन से स्टार्ट होता है चैप्टर कि जो है नरेटर मिसेस डॉर्लिंग के घर का दरवाज़ा खटखटाती है और दरवाज़ा खोलते हैं और मिसेस डॉर्लिंग बाहर आती है, बट दरवाज़ा बहुत थोड़ा सा खोल के मिसेस डॉर्लिंग बाहर आती है और मिसेस डॉर्लिंग अपने फेस पे ऐसा एक्सप्रेशन बनाती है जैसे वो नरेटर को पहचानी ना हो। तो नरेटर बताती है I am Mrs S S daughter, मैं मिसेस एस की डॉटर हूँ, बट तब भी डॉर्लिंग जो है उन्हें पहचानने से मना कर देती है।
तो नरेटर को लगता है यार मैं गलत एड्रेस पे तो नहीं आ गई हुई है, तो मुझे पहचान ही नहीं रही है। बट सडनली नरेटर की जो नज़र है मिसेस डॉलिंग के स्वेटर पे पड़ जाती है। उन्होंने क्या पहन रखा था, एक ग्रीन कलर का निटेड स्वेटर पहन रखा था जो नरेटर की मदर का था। तो ऑब्वियसली यार अब वो समझ गई कि भाई इसने मेरी मदर की स्वेटर पहनी हुई है तो ये मिसेस डॉलिंग ही है। और वो जो स्वेटर थी उसे इतना ज़्यादा पहना हुआ था मिसेस डॉलिंग ने कि वो उसके जो वुडन बटन्स थे वो फेड हो चुके थे। तो अब हमारे नरेटर को कन्फर्म हो गया था मैं गलत एड्रेस पे नहीं आई हूँ, ये सही एड्रेस है, ये मिसेस डॉलिंग है, ये वही मिसेस डॉलिंग है जिस पे मेरे घर का सारा सामान है, ठीक है। तो अब जो मिसेस डॉलिंग है, जब वो नरेटर उनके स्वेटर को देख रही होती है तो वो समझ जाती है कि अब तो ये मुझे पहचान गई है, और अपने आप को ऐसे ना डोर के पीछे यूँ छुपा लेती है कि वो उसके स्वेटर को ज़्यादा देख ना पाए। और जो है क्या बोलती है हमारी नरेटर को, हैव यू कम बैक, यानी कि तुम बच गई, तुम वॉर में ज़िंदा रह गई। तो मैं हमारी नरेटर बताती है कि यस मैं ही सर्वाइव कर पाई हूँ, मेरी फैमिली के बाकी लोग जो है मर गए। तो आप यहाँ देख सकते हो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम जब उनकी फ्रेंड की बेटी मिसेस डॉलिंग और मिसेस एस फ्रेंड्स थे ना, तो जब नरेटर अपना सामान वापस लेने आती है तो मिसेस डॉलिंग जो है कैसे ट्रीट करती है उनको कि अच्छा तुम बच गए, तुम जिंदा हो गए। वो समझ गई थी कि नरेटर अपना सामान वापस लेने आई है। तो अब फाइनली क्या होता है, मिसेस डॉलिंग कहती है दैट मैं बहुत बिजी हूँ, मेरे पास अभी बात करने का टाइम नहीं है। तो नरेटर कहती है यार मैं बहुत दूर से आई हूँ, मैं बहुत दूर से आई हूँ ट्रेन लेके, please talk to me. But जो मिसेस डॉलिंग है वो बात करने को मना करती है, कहती है I can not attend you right now, मैं अभी तुमसे बात नहीं कर सकती हूँ। और सडनली दरवाज़ा बंद करके अपने घर के अंदर चली जाती है। तो लुक एट दिस, अब तो यार तुम समझ ही गए होगे इस सिचुएशन को देख के कि मिसेस डॉलिंग सामान वापस नहीं करना चाहती, तभी वो नरेटर से बात नहीं करी। अब नरेटर दरवाज़ा बंद करके घर के अंदर चली जाती है, कहती है मेरे पास टाइम नहीं है बात करने को।
मिसेस डॉलिंग
नरेटर घर के बाहर ही खड़ी होती है और जब नरेटर बाहर खड़ी होती है तो उन्हें लगता है कि विंडो में से उन्हें कोई देख रहा है, और जैसे ही डॉलिंग अंदर जाती है तो उन्हें आवाज़ आती है इट वॉज नथिंग. तो इसका मतलब ये है देखो दैट नरेटर को ना जो विंडो थी उनमें से कौन देख रहा था, डॉलिंग की बेटी जो थी वो देख रही थी। और जैसे ही डॉलिंग दरवाज़ा बंद करके अंदर जाती है तो ऑब्वियसली उसकी बेटी ने उससे पूछा होगा दैट कौन आया था, तो वो क्या कहती है नहीं नहीं कोई नहीं आया था, it was nothing, it was nothing. अब क्या है भाई, हमारी नरेटर जो इतनी दूर से आई थी अपनी मदर की सामान वापस लेने के लिए वहाँ पे उनके घर पे, तो वो बाहर खड़ी रहती हैं कि अब मैं क्या करूँ, डॉलिंग तो बात कर नहीं रही है। और वो देखती है नेम प्लेट को जो उस घर के बाहर लगी थी, देखती है नेम प्लेट पे क्या लिखा होता है, वाइट की जो नेम प्लेट थी वो एनामल से पेंट हो रखी थी और उसके ऊपर ब्लैक लेटर्स में डॉलिंग लिखा था और उसके ऊपर घर का एड्रेस लिखा हुआ था, क्या, मैक्रोनी स्ट्रीट 46।
कलर कलर का
तो मतलब सही एड्रेस पे वो आई थी, बट मिसेस डॉलिंग जो है उनसे बात करने को भी मना कर देती है। और अब नरेटर के पास क्या ऑप्शन था, वो वापस अपने अपार्टमेंट में जो उन्होंने रेंट कर रखा था वो जा रही थी। तो जैसे जैसे वो ना काफ़ी सैड सी हो जाती हैं कि वो इतने समय बाद जो है अपना सामान वापस लेने हैं, मिसेस डॉलिंग उन्हें मना कर देती है।
तो वो
Now while going back to the station, अब वो कहती हैं वो स्टेशन वापस जा रही होती हैं ट्रेन में बैठ कर कि अब वो अपने घर वापस जाएंगी। कहाँ रह रही होती है वो, एक रेंटेड अपार्टमेंट, एक रेंट के फ्लैट में रह रही होती है। तो जब वो वापस जा रही होती है तो उनको सारी यादें आ जाती हैं अपनी मदर की कि कब उन्होंने वो सामान मिसेस डॉलिंग को दिया था। तो वो बताती हैं एक बारी जो है मैं अपने कॉलेज से घर आई थी, तो जब मैं अपना घर आती हूँ तो मैंने देखा कि मेरे रूम में काफ़ी चीज़ें कम थी।
और मेरे ड्राइंग रूम में, लिविंग रूम में काफ़ी चीज़ें जो थी वो मिसिंग थी। तो मैंने अपनी मदर से पूछा कि हमारे घर का सामान कहाँ जा रहा है। तो पहले तो मेरी मदर ने मुझे बोला, अरे वाह, तुमने तो जो है स्पॉट कर लिया कि घर में कुछ मिसिंग है। फिर वो उन्हें बताती है कि मेरी एक फ्रेंड है मिसेस डॉर्लिंग, और मिसेस डॉर्लिंग उनकी तभी तभी फ्रेंड बनी थी। किसकी? मिसेस एस, जो नरेटर की मदर थी। तो वो कहती है मेरी एक फ्रेंड बनी है मिसेस डॉर्लिंग, और उन्होंने मुझे सजेस्ट करा है कि अगर आप कॉन्सेंट्रेशन कैंप में चले गए तो आपके घर की वैल्यूएबल चीज़ों का क्या होगा, आप वो मुझे दे दो और मैं उन्हें संभाल के रखूँगी। तो उनकी मदर बताती हैं कि हमारे घर का जितने भी एंटीक प्लेट्स हैं, सिल्वर स्पून्स हैं, वो सब मैं मिसेस डॉलिंग को कहती हूँ। और देखो मिसेस एस जो नरेटर की मदर थी वो कितनी सीधी लेडी थी, यानी कि वो बहुत ही एक आप कह सकते हो पोलाइट लेडी थी। वो क्या कहती हैं दैट वो मिसेस डॉलिंग बेचारी इतने बड़े बड़े थैलों में सामान भर के जो है रोज़ हमारे घर से अपने घर तक उठा के लेके जाती हैं, वो हमारे लिए कितना कुछ कर रही हैं for saving a valuable materials. But देखो जो नरेटर है उन्हें पसंद नहीं आती ये बात दैट जो है हमारे उनकी मदर जो है जो इतना सारा सामान है उनका किसी और को दे रही हैं। अब नरेटर जो है ओके, तो अब नरेटर को याद आता है दैट फर्स्ट टाइम उन्होंने किस दिन पे मिसेस डॉलिंग को देखा था। ये नरेटर है, इनकी फोटो आप देख सकते हो। तो ये ट्रेन में बैठे होते हैं, उन्हें याद आता है कि हाँ जिस दिन जो मेरी मदर है उन्होंने मुझे बताया था कि हमारे घर का सामान मिसेस डॉलिंग लेकर जा रही है, उसी अगले दिन पर जो है मैंने मिसेस डॉलिंग को देखा था। मेरी मदर ने मुझे उनसे इंट्रोड्यूस भी कराया था। वो एक थोड़ी फैट सी लेडी थी, उन्होंने जो था एक ब्राउन कलर का कोट पहना हुआ था और एक शेपलेस यानी कि एक अजीब सी हैट पहनी हुई थी, और वो हमारे घर का भारी सामान उठा के जो है क्रॉकरीज भारी भारी उठा के जो है अपने घर लेकर जा रही थी।
तो और मेरी
नरेटर की मदर जो है उन्हें क्या बोलती है, मिसेज एस क्या बोलती है कि देखो मिसेस डॉलिंग कितनी अच्छी लेडी है, इतना सारा सामान उठा के अपने घर तक ले जा रही हैं, बहुत रिस्क है इस समय पे सामान लेकर जाना अपने घर पे, but she is helping us. और क्या बताती हैं that she lives in Macaroni Street 46, और इस एड्रेस को याद रखना, अगर हम लोग बच गए तो हम ये सामान वापस लेकर आएंगे। तो हम नरेटर बताती हैं दैट काफ़ी समय तक जो था मैं ना वो सामान वापस नहीं लाना चाहती थी, मैं नहीं चाहती थी कि वापस जो मिसेस डॉलिंग है उन्होंने बॉक्सेस में अपने घर पे सामान रखा हुआ होगा एंड फिर मैं उसे वापस लेकर आऊँ और उन्हें सजाऊँ, मेरा कोई मन नहीं है वो सब काम करने का, मुझे उन यादों में वापस नहीं जाना। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। तो नरेटर जो सामान वापस लेने नहीं जाना चाहती। अब फाइनली जो है नरेटर ना एक बार और डिसाइड करती है, एक बार तो उन्हें मिसेस डॉलिंग ने मना कर दिया, बट वो जो है डिसाइड करती है कि मैं एक बार फिर से जाऊँगी मिसेस डॉलिंग से मिलने, हो सकता है आज उनके पास टाइम हो और वो मुझसे बात करे। तो अब हमें पढ़ना है narrator second visit to Mrs Darling's home. तो अब narrator second time Mrs Darling के घर पे जाती हैं और अब की बात दरवाज़ा कौन खोलती है, मिसेस डॉलिंग की बेटी, तो 15 ईयर्स की थी, छोटी सी बेटी थी उनकी। वो दरवाज़ा खोलती है और नरेटर पूछती है मिसेस डॉलिंग कहाँ है, तो वो बोलती है she has gone to run errand. Run errand मतलब कि वो किसी काम से बाहर गई है। ओके, तो अब क्या होता है, मिसेस डॉलिंग की बेटी कहती है मेरी मदर तो घर पे है नहीं, तो नरेटर कहती है I will wait for her. और मिसेस डॉलिंग की बेटी जो है नरेटर को घर के अंदर ले जाती है। तो अब यहाँ देखो फाइनली नरेटर को घर के अंदर जाने का मौका जो है मिल जाता है। तो वो बताती है जैसे ही मैं घर के अंदर जाती हूँ एक हॉलवे आता है, यानी कि कॉरिडोर से आता है, और उसमें जो है एक ओल्ड स्टाइल हैनुका जो था आयरन का वो टंगा हुआ था। अब हैनुका क्या होता है, फोटो देख लो यहाँ पे, एक टाइप का कैंडल स्टैंड होता है। तो वो कहती है वो जो कैंडल स्टैंड था जो हैनुका था हम यूज़ नहीं करते थे, तो आप इससे समझ जाओ वो हैनुका किसका था, नरेटर और उनकी फैमिली का ही था। हो सकता है वो मिसेस डॉलिंग उस समय पे उनसे ले गई हो। तो वो कहती है वो आयरन का था, हम उसको ज़्यादा यूज़ नहीं करते थे, हम एक ही कैंडल प्रेफर करते थे। तो वो स्टैंड जो था उन्होंने सजा रखा था अपने कॉरिडोर में। अब क्या होता है वो कॉरिडोर से आगे जाती है, मिसेस डॉलिंग की बेटी जो है लिविंग रूम यानी ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलती है और नरेटर ड्राइंग रूम में एंटर करती है। तो वो कहती है मैं हॉरिफाइड, मैं ना हैरान हो जाती हूँ ड्राइंग रूम के अंदर एंटर करके। क्यों? उन्हें ऐसा लगता है कि वो एक ऐसी जगह में आई हैं जिससे वो बहुत फेमिलियर हैं भी और नहीं भी है। क्यों? देखो क्या था, वो ड्राइंग रूम जो था वो सारा का सारा नरेटर के घर के सामान से सजा हुआ था। उनकी जितनी भी आप कह सकते हो एंटीक शो पीसेस थे, जैसे प्लेट का सेट होता है, प्लेट सजाते हैं लोग दीवार पे, जो टेबल क्लॉथ था वो भी उनका था, सारा फर्नीचर, एंटीक शो पीसेस सब कुछ उनके थे, बट वो ड्राइंग रूम उनके घर का नहीं था और बहुत टेस्टलेस मैनर में नरेटर कहती हैं वो सब कुछ सजा हुआ था। तो वो बिल्कुल हॉरिफाइड हो जाती है अंदर घुस के कि कैसे मिसेस डॉलिंग ने उनके घर का सामान जो है अपने घर में सजा रखा है। उन्हें तो लगा था उन्होंने बॉक्सेस में पैक करके रखा होगा, बट नहीं, बहुत ही टेस्टलेस मैनर ने डॉलिंग जो थी सब सामान को यूज़ कर रही थी। अब क्या होता है, द डॉलिंग की जो बेटी है वो एक चेयर पास करती है नरेटर को, नरेटर चेयर पे बैठ जाती हैं और टेबल उनके सामने रखा होता है। वो टेबल पे वुडन, एक वुलन का, एक ऊन का जो है कपड़ा बिछा होता है, टेबल क्लॉथ जो है वो उसको टच करती है। ऑब्वियसली वो टेबल क्लॉथ भी किसका था, नरेटर के घर का ही था, उनके मदर का ही था वो। और वो उसे ऐसे ही टच करती है और कहती है वहाँ कोने में उस पर जला हुआ एक मार्क था जिसको रिपेयर भी नहीं करा था मिसेस डॉलिंग ने। तो आप यहाँ समझ सकते हो कि वो कितनी ही केयरलेस लेडी है, अगर उनके घर का टेबल क्लॉथ जला हुआ है तो उन्होंने उसे मेंड यानी कि रिपेयर भी नहीं करा। अब जो है मिसेस डॉलिंग की बेटी पूछती है आपको चाय पीनी है, मैंने अभी अभी अपनी मदर के लिए चाय बनाई है। तो नरेटर कहती है okay give me some tea, thanks बोलती हैं वो। तो अब जो है नरेट जो मिसेस डॉलिंग है उनकी बेटी है, एक बहुत सुंदर सी वाइट कलर की केटल लेकर आती है जिसके रिम पर यानी कि जो उसका ये वाला हिस्सा होता है उस पर गोल्ड प्लेटेड हो रखा होता है, गोल्ड कलर से होता है वो। तो ऑब्वियसली वो केटल भी किसकी थी, नरेटर की ही थी। तो वो कहती हैं जैसी मैंने केटल देखी वहाँ डॉर्लिंग की बेटी जो है केटल में से चाय डाल रही थी और यहाँ मेरे को याद आ रही थी अपनी मदर जैसे वो मुझे केटल में से चाय सर्व करती थी। तो आप देख सकते हो केटल भी किसकी थी, नरेटर की थी, वो डॉर्लिंग यूज़ कर रही थी। अब क्या होता है, जो केटल में से जब वो चाय डाल देती हैं तो जो डॉर्लिंग की बेटी है वो एक वुडन कलर का बॉक्स उठाती हैं और उसमें से एक स्पून निकालती है। तो नरेटर बोलती है वाह व्हाट अ नाइस बॉक्स। वो बॉक्स किसका था, वो भी नरेटर का ही बॉक्स था। तो जो डॉर्लिंग की जो बेटी है वो काफ़ी प्राउडली बोलती है यस यस ये सब एंटीक है, मेरी मदर ने मुझे बताया है कि आप देख सकते हो हमारे घर के पूरे चारों तरफ में सब कुछ एंटीक शो पीसेज हैं, you can have a look around. तो आप देखो मिसेस डॉर्लिंग की जो बेटी है उसे कुछ नहीं पता था कि ये सामान किसका है, उसे लगता था कि उसका ही है। और जब नरेटर पूछती है कि ये बॉक्स बहुत सुंदर है तो वो बहुत ना टशन मार के बताती है, आप एक तरीके से कह सकते हो फ्लॉन्ट करती है अपने घर को कि आप देख सकते हो वहाँ पर वो प्लेट्स लगी हैं, वो बताती है दीज आर द प्लेट्स, ये जो एंटीक प्लेट्स हैं ये इनमें हमने एक बार खाना खाया भी था बट मुझे खाना खा के इसमें मज़ा नहीं आया था बिल्कुल भी। तो यू कैन सी हियर कितनी केयरलेसली जो है वो जो एंटीक प्लेट्स होती है लोग उनको सजाते हैं, उनमें खाना नहीं खाते हैं। बट आप देख सकते हो मिसेस डॉलिंग की बेटी जो है एक एक चीज़ अपने घर के दिखा के क्या कहती है, ये देखो ये देखो ये सब एंटीक है। एंड देखो अंडरनेथ तो वो सब सामान किसका था, नरेटर का ही था। अब नरेटर जो है उनको काफ़ी अजीब लग रहा होता है वहाँ अंदर बैठे हुए एंड सडनली जो है उनको सारी बातें याद आ रही होती हैं। उन्हें सडनली एक चीज़ याद आती है कब की, जब वो छोटी थी उनकी स्कूल की छुट्टियाँ हो रखी थी और यानी कि उन्होंने स्कूल की छुट्टी करी हुई थी, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। तो समय पे उनकी मदर क्या बोलती हैं, come help me while polishing the silver, मेरी हेल्प करो आके मैं सिल्वर को पॉलिश कर रही हूँ। तो उन्हें समझ में ही नहीं आया कि कौन सी सिल्वर उनके घर पे है। तो उनकी मदर जो है क्रॉकरी में से स्पून्स और जो फोक हैं वो निकालती हैं। तो तब उन्हें समझ में आता है कि जिन बर्तन में नरेटर खाना खाते थे वो और उनकी फैमिली खाना खाती थी वो सिल्वर की थी। उनकी और उनकी मदर ने जो सिल्वर की जितनी भी क्रॉकरी थी उसको पॉलिश करा जब नरेटर की स्कूल से छुट्टियाँ चल रही थी।
तो नरेटर बताती है कि मुझे ना उस ड्राइंग रूम में बैठ के बहुत अजीब लग रहा होता है, उन्हें सारी यादें वापस आ रही होती है अपनी मदर के साथ की, और कितने टेस्टलेस मैनर में वो सब कुछ उनका सामान जो घर का था उसको यूज़ कर रही थी डॉलिंग एंड उनकी जो फैमिली थी। तो अब जो डॉलिंग की बेटी है अभी तो वो बहुत अपनी फ्लॉन्ट कर रही थी सारी, ये देखो मेरे घर में ये भी है, देखो मेरे घर में ये भी है, एंड सडनली ड्रॉर के पास जाती है और कहती है डू यू नो हम खाना किस में खाते हैं। ऑब्वियसली वो उसको पता है क्या दिखाने वाली थी नरेटर को, अपने सिल्वर के बर्तन दिखाने वाली थी, जो you guys know that narrator के ही थे। तो वो जाके यूँ ड्रॉर खोल रही होती है कि दिखाती हूँ इसको, अपनी अमीरी दिखाती हूँ कि मैं क्या उनसे बर्तनों में खाना खाती हूँ। और नरेटर जो है सडनली खड़ी होती है और कहती है अरे मेरी ट्रेन का टाइम होने वाला है, और घर से बाहर चली जाती है। You can see here narrator जो है बहुत घबरा जाती है उस घर में बैठी हुई। शी सेज दैट मुझे अच्छा नहीं लगा बिल्कुल भी, जितनी भी मेरी बिलोंगिंग्स थी उनको किसी और जगह पे जो है देखकर, डॉलिंग के ड्राइंग रूम में देखकर मेरे को जो है बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। एंड सेकेंडली नरेटर कहती हैं कि जो मेरा जितना भी सामान था, जो प्लेट्स थी, जो क्रॉकरी थी, जो सिल्वर स्पून्स थी, उनके साथ हमारी कुछ मेमोरीज जुड़ी हुई थी, बट अब जब डॉर्लिंग ने उन्हें यूज़ कर लिया है, इतनी टेस्टलेस वे में मैंने उनको वहाँ पे सजा हुआ देख लिया है, तो अब उनकी जो मेमोरी और जो उनकी वैल्यू है वो ख़त्म हो चुकी है। और नरेटर जो है वापस आ जाती हैं अपने घर में और कहती हैं खुद को दैट अब तो मैं एक छोटे से अपार्टमेंट में रहती हूँ, यहाँ पे मेरे पास वो सुंदर सुंदर शोपीस सजाने की भी जगह नहीं है, जो मेरा अपार्टमेंट का जो टेबल है उसके ड्रॉर में इतनी जगह नहीं है कि मैं सारी सिल्वर स्पून्स रखूँ। तो वो फाइनली अपने आप को समझा लेती हैं दैट वो जो सामान है वो डॉर्लिंग से वापस नहीं लेंगी।
तो फाइनली
जो है नरेटर आप समझ सकते हो उस घर से वापस क्यों आती है। वो कहती है दैट वो जो ऑब्जेक्ट्स थे उनके साथ उनकी जो मेमोरीज थी अब वो ख़त्म हो गई थी। क्यों? जब उन्होंने देखा उनको एक स्ट्रेंज सराउंडिंग में, जब उन्होंने अपने घर का सामान डॉर्लिंग के घर पर देखा ना, तो उन्हें पहले लग रहा था कि उस सबको देखकर मुझे कुछ कुछ याद आएगा, आई फील हैप्पी, बट उन्हें बिल्कुल भी हैप्पी फील नहीं होता है जब वो डॉर्लिंग के ड्राइंग रूम में अपनी सारी बिलोंगिंग्स को देखती हैं और वो क्या कहती हैं कि उनकी जो वैल्यू है वो लूज़ कर चुके हैं, अब मुझे वो नहीं चाहिए। तो विद दिस आपका ये चैप्टर एंड हो गया है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। This was a very short story जिसमें बस हमें ये बताया गया नरेटर जो है अपना सामान लेने वापस जाती है डॉलिंग के घर पे। फर्स्टली डॉलिंग मना कर देती है, पर नरेटर की सेकंड विजिट पे डॉलिंग की बेटी जो है उन्हें घर के अंदर ले जाती है। और जब वो घर के अंदर जाके देखती हैं कि उनके घर की बिलोंगिंग जो है अनफैशन वे में एक अनफेमिलियर सराउंडिंग में है, तो उनका मन खराब हो जाता है। देन शी केम बैक और वो सोचती है कि वो कभी भी वापस वहाँ नहीं जाएगी अपना सामान वापस नहीं। ठीक है, देखो ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है।
विद दिस आपका कोई भी
आई होप आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। Now I meet in the next video. If you want notes of this chapter, description box में गिवन है link, you can get the notes of English, all the chapters and even humanities के सारे सब्जेक्ट्स के जो है notes, summary, one marker question are given on my Instagram ID, the link is given in the description box. And अगर आपको English के बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं उनका लिंक भी गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। So now bye bye, take care, best of luck and I will meet you in the next video.
so now.